Hello friends, welcome back to EarthMom dehradun. दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि आज आंटी की है सर्जरी। हालांकि व्लॉग में आज आपको आंटी हंसती खेलती नज़र ज़रूर आई होगी, लेकिन आप जानते ही हैं कि व्लॉग हमेशा एक दो दिन पीछे चलते हैं, तो उस हिसाब से आज है आंटी की सर्जरी। और सबसे अच्छी बात यह है, व्लॉग में बहुत लोगों की कुछ कुछ शिकायतें थी, जो शिकायतें मैं ये बताऊँ तो बिल्कुल अननेसेसरली थी, उन शिकायतों का कोई मतलब ही नहीं था। लेकिन उन सब चीज़ों के बावजूद भी रिस्की ने अपनी साइड से काफ़ी क्लेरिफिकेशन दिए। जहाँ पे कुछ लोगों का क्वेश्चन ये था कि आंटी पीरियड्स के टाइम पे कैसे पहुंच गई गृह प्रवेश में, उसके बाद काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि आंटी कैसे एक पीरियड्स के टाइम पे मंदिर में पहुंच गई। हालांकि मुझे नहीं पता ये कौन लोग होते हैं जो इस तरीके के क्वेश्चन रेज करते हैं। देखिए, हर किसी इंसान की, हर किसी पर्टिकुलर इंसान की, हर किसी इंडिविजुअल इंसान की अपनी खुद की बिलीफ्स होती हैं किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को लेके। और अगर आंटी वहाँ पे गई थी, कुछ लोगों ने तो ये तक बोल दिया कि वो झूठा बहाना कर रही थी, उनको कोई पीरियड्स वगैरह नहीं थे। तो ये सब चीज़ें देख के ना बड़ा अजीब सा लगता है कि आप कुछ भी एज्यूम करते हो। क्या आप लोग वहाँ पे प्रेजेंट हो? क्या आप लोगों को इतना सब कुछ पता है कि आप लोगों को एक मिनट भी नहीं लगता किसी को सच्चा और दूसरे को झूठा साबित करने में? तो वहाँ पे रिस्की ने अपनी मम्मी का स्टैंड लेते हुए काफ़ी ज़्यादा चीज़ें क्लियर करी हैं। उन्होंने मतलब एक आ, एक लड़का होके, एक मेल होके एक औरत का स्टैंड लिया है। वहीं पे जो औरत है आज की डेट में वही औरत के लिए स्टैंड नहीं ले पाती, लेकिन वहाँ पे लड़का होके उन्होंने अपनी माँ के लिए स्टैंड लिया है और काफ़ी ज़्यादा गलतफहमियाँ लोगों की दूर की है। तो मेरे भी कमेंट सेक्शन में एक क्वेश्चन ऐसा भी आया था कि आंटी खुद तो आ गई, लेकिन नीतू के टाइम पे, नवरात्र के टाइम पे आंटी ने नीतू को आने से मना किया था। हालांकि उस बात का मेरे पास उस समय कोई भी जवाब नहीं था, क्योंकि मैं हर किसी की बिलीव्स की देखो रिस्पेक्ट करती हूँ। लेकिन इस बात का जवाब भी कोइंसिडेंटली कि ये मानिए कि वहाँ पे रिस्की ने आंटी के चैनल पे कमेंट सेक्शन में दे दिया कि नीतू को आंटी ने मना नहीं किया था नवरात्र में आने से, ये नीतू की अपनी खुद की बिलीव्स थी। और यस, ये हर किसी की खुद की बिलीव्स होती हैं, जैसे कि हर स्टेट की अपनी बिलीव्स होती हैं, वैसे ही हर कल्चर की भी अपनी बिलीव्स होती हैं। तो हमारे यहाँ मतलब अकॉर्डिंगली अगर मैं अपनी भी बात करूँ, मैं खुद भी उत्तराखंड से बिलोंग करती हूँ, तो हमारे यहाँ थोड़ा सा इन चीज़ों का परहेज़ ज़्यादा होता है, तो हम उन चीज़ को अकॉर्डिंगली फॉलो करते हैं जो हमने अपने घर से, अपने परिवार से सीखा होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर हम उन चीज़ों को इस तरीके से फॉलो करते हैं तो हम ये एक्सपेक्ट करें कि दुनिया में हर कोई उन चीज़ों को इस तरीके से फॉलो करे। सबके अपने बिलीव्स हैं और सबके बिलीव्स की इक्वली रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो I think यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों की गलतफहमी ये भी दूर हो गई होगी कि आंटी ने मना किया था, क्योंकि वो खुद भी अगर पीरियड्स के टाइम पे कोई पूजा अटेंड कर सकती हैं और कोई मंदिर में जा सकती हैं, तो वो अपनी बहू को डेफिनेटली नवरात्र के टाइम पे घर पे आने के लिए मना नहीं करेंगी। तो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग और कुछ कन्फ्यूज़न की वजह से इतना ज़्यादा ड्रामा जो है हर बार क्रिएट हो जाता है। बट गुड कि ये ड्रामा जो है वो क्लियर भी हो जाता है और बहुत अच्छी बात है कि जो कन्फ्यूज़न लोगों के माइंड में क्रिएट हुई है वो कन्फ्यूज़न धीरे धीरे क्लियर होती हुई नज़र आ रही है। और यहीं पे नीतू की भी तारीफ़ बिल्कुल करेंगे कि उसने सारी कंट्रोवर्सी से परे, सारी प्रॉब्लम से परे अपने इन लॉज का बहुत ही रिस्पेक्टफुल तरीके से स्वागत किया, बहुत ही इज्जत से उनको आदर दिया, सम्मान दिया और एक छोटों को जैसे बड़ों के आगे झुकना चाहिए उसने वैसे ही अपनी नेचर दिखाई। उसके अलावा जैसे कि आप जानती हो कि आंटी का I think अभी तक तो उनका ऑपरेशन हो भी चुका होगा, उनका जो आ, सर्जरी होनी थी नी की, आप जानती हो कि वो बहुत दिन से नी पेन में थी। हालांकि पेन किलर्स की बदौलत वो व्लॉगिंग भी कर रही थी, वो चल फिर भी रही थी। उस पर भी लोगों ने जज किया कि अब दर्द नहीं हो रहा है, कूद रहे हो अब दर्द नहीं हो रहा है, चल रहे हो अब दर्द नहीं हो रहा है। लेकिन जिस पे बीतती है ना वो उस इंसान को बेटर पता होता है कि उसको क्या दर्द हो रहा है और उसको क्या दर्द नहीं हो रहा है। खैर इन सब चीज़ों के परे आंटी की आज सर्जरी अब तक कंप्लीट मतलब हो गई होगी सक्सेसफुल। और वहाँ पे नीतू भी आंटी की सर्जरी में मौजूद थी। उन्होंने इंस्टाग्राम पे तो नहीं, लेकिन उन्होंने स्नैपचैट पे एक फ़ोटो ज़रूर शेयर करी है जिसमें उन्होंने लिखा है get well soon mom. So यहाँ से दिखाई देता है कि देखो बच्चे भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं और ऐसा नहीं है कि पेरेंट्स अपनी तरफ से कोशिश नहीं कर रहे हों, पेरेंट्स भी अपनी तरफ से डेफिनेटली कोशिश कर रहे हैं। जो चीज़ हमने देखी नहीं उस चीज़ के बारे में प्लीज़ बोलो मत, और जो आप देख रहे हो उस चीज़ के बारे में बस ये सोचो कि ये समझो कि आपका खुद का परिवार है और अपने खुद के परिवार को देख के आप जो प्रतिक्रिया दिखाओगे ना इस समय पे वही प्रतिक्रिया इस फैमिली के लिए भी दिखाओ। मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि नीतू और लखन अपने बड़ों से दूर हों या अपने बड़ों की ब्लेसिंग से दूर हों, और मैं ये भी नहीं चाहती कि जो बड़े हैं वो अपने बच्चों से दूर हों, क्योंकि दोनों को ही इन फ्यूचर एक दूसरे की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। सो मेरी यही विश है कि दोनों परिवार एक साथ मिलजुल के रहें, आपसी मनमुटाव को भुलाकर सारी प्रॉब्लम से दूर इस समय पे बस एक दूसरे का हाथ थामें और खुशी से एक दूसरे के साथ रहें। I know कि इन सब चीज़ों में टाइम लगेगा, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है। टेक your time, जितना आपको वक्त लगता है उतना वक्त लीजिए। और आप सबसे मेरी हाथ जोड़ के यही गुजारिश है कि इस टाइम पे जब फैमिली दोनों तरफ से कोशिश कर रही है आपसी मनमुटाव दूर करने की, आप प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, अपने परिवार को उनकी जगह रख के देखिए कि एक वो जनरेशन है जिन्होंने कभी सोशल मीडिया फेस ही नहीं की है। लखन ने अपने खुद के इंटरव्यू में ये बात बताई थी कि उनके पेरेंट्स को सोशल मीडिया का कोई अंदाज़ा ही नहीं है, उन्हें आइडिया ही नहीं है कि सोशल मीडिया बला क्या है। वो उसी तरीके से सोशल मीडिया को ट्रीट करते हैं जैसे वो अपनी रियल लाइफ में होते हैं। लेकिन सोशल मीडिया में आप जानती हो कि सब चीज़ें बहुत पॉलिश करके दिखानी पड़ती है। तो जब बच्चे को अपने माँ बाप का नेचर पता है और माँ बाप को बच्चे पता है तो बच्चे अपने आप अपने माँ बाप को संभाल लेंगे। और बाकी चीज़ों के लिए आप लोग बस कर सकते हो तो बस इतनी विश करो कि सब चीज़ें सिमट जाएं और नॉर्मल तरीके से आप सबको घर की फैमिली व्लॉगिंग देखने को मिले, क्योंकि ये फैमिली फैमिली व्लॉगिंग के नाम पे फेमस है और हम चाहते हैं कि आने वाले टाइम पे ये इतनी ज़्यादा फेमस हो जाए फैमिली व्लॉगिंग के टाइम पे कि वाकई में जिस तरीके से पहले लोग इनकी फैमिली की मिसाल दिया करते थे ना, आने वाले टाइम पे भी इनकी फैमिली की मिसाल दिया। एंड नो डाउट फैमिली में मनमुटाव भी होते हैं, झगड़े भी होते हैं, और इस चीज़ को भी हमें रियल लेना चाहिए कि कुछ लोग अपने झगड़े दिखाते ही नहीं है, हमेशा फैमिली में मीठा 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 दिखाते हैं, जो कि इम्पॉसिबल है। एटलीस्ट इस फैमिली ने अपना नेचुरल झगड़ा तो दिखाया, जो होता है नेचुरल दिखाया। चाहते तो उस चीज़ को संभाल सकते थे, छुपा सकते थे, लेकिन दिखाया। तो इस नेचुरल अंदाज को, इस नेचुरल व्लॉगिंग को भी प्लीज़ अप्रिशिएट किया जाए और जो चीज़ें हो गई उन्हें भुला दिया, नए सिरे से चीज़ों को जज किया जाए। बस इसी के साथ मैं ये पॉडकास्ट एंड करती हूँ। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। Thanks for watching EarthMom dehradun.